श्री शिवाय नमस्तुभे, हर हर महादेव। देखिए, आज तेरह अप्रैल है और तेरह अप्रैल वैशाख महीने का अष्टमी तिथि है, ठीक है। तो आज के दिन आपको एक छोटा सा उपाय करना है, बहुत ही सुंदर सा उपाय है, बहुत ही अचूक उपाय है, आप सभी लोगों को अवश्य करना चाहिए। देखिए, अगर आपके घर में पैसों की बहुत ज़्यादा दिक्कत है, यानी कि आपके घर में आप सौ रुपये कमाते हो लेकिन यहाँ पर जो खर्चा होता है दो सौ रुपये हो जाता है। कहने का मतलब ये है कमाई कम है और खर्चा बहुत ज़्यादा है, तो सब कुछ आपकी परेशानी यहाँ पर ख़त्म हो जाएगी अगर आप इस उपाय को करते हैं तो। तो चलिए आपको बताते हैं कैसे आप उपाय को करेंगे, क्या-क्या सामग्री लगेगा, कहाँ पर आप इस उपाय को करेंगे। पूज्य गुरु जी की कथा को सुनकर समझकर आपको समझाने का पूरा प्रयास करेंगे। जो भी लोग हमारी आवाज़ को पहली बार सुन रहे हैं वो लोग इस वीडियो को लाइक कर दें और जो भी लोग यहाँ पर हनुमान जी के सच्चे भक्त हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। देखिए, ये उपाय करने के लिए आपको क्या-क्या चाहिए मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, वैशाख महीने की अष्टमी तिथि है तो आपको ये उपाय अवश्य करना भी चाहिए। तो देखिए, आपको यहाँ पर बेलपत्र की आवश्यकता होगी। आपके घर के अगल-बगल बेल का पेड़ होगा तो आप जाकर के सात बेलपत्र तोड़ लेंगे, ठीक है। कितना तोड़ेंगे? सात बेलपत्र आपको चाहिए। और जो बेलपत्र होगा वो कटी फटी नहीं होना चाहिए। कहने का मतलब है कहीं से कटा नहीं होना चाहिए, खंडित नहीं होने चाहिए, ठीक है। और उसके बाद आपको चाहिए गंगा जल, ठीक है। तो गंगा जल आपको पता होगा, कहीं पर भी आप जाते हैं दर्शन करने, पूजा पाठ करने, तो आप वहाँ पर गंगा जल भर के लाते हैं बोतल में, तो उस गंगा जल को आपको आवश्यकता पड़ेगी। तो आप गंगा जल अगर आपके घर में है तो आप ले सकते हैं, अगर नहीं है तो आप शुद्ध जल का भी यहाँ पर उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको एक पात्र चाहिए, यहाँ पर देख सकते हैं ये एक पात्र है, यानी कि एक लोटा चाहिए, ठीक है। तो आप एक स्टील का पात्र ले लीजिए। अगर आपके पास स्टील का पात्र नहीं है तो आप एक लोटा ले लीजिए जो घर में आप यूज करते हैं, लेकिन उसे साफ करने के बाद ही आप यूज करेंगे, ठीक है। अब आप जो भी पात्र लेते हैं उसमें आपको गंगा जल डालना है। मान लीजिए ये आपका पात्र है ये वाला, और उसमें आप थोड़ा सा गंगा जल भर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर गंगा जल आपने भर लिया और उसके बाद आपने जो सात बेलपत्र लिया था, बेलपत्र था, वो सात बेलपत्र आपको इस वाले पात्र के अंदर आपको डाल देना है, ठीक है। तो आप यहाँ पर लोटे के अंदर जो भी आपने बेलपत्र डाला है और जो भी आपने यहाँ पर गंगा जल ली है उसे ले जा कर के आपको अपने बगल में जहाँ पर भी यहाँ पर शंकर जी का मंदिर होगा, आप शंकर जी के मंदिर के पास चले जाएंगे, ठीक है। अब जैसे ही आप शंकर जी के मंदिर जाते हैं तो सबसे पहले आप देखेंगे मंदिर में प्रवेश करने से पहले आपको नंदी जी का यहाँ पर मूर्ति मिलेगा, ठीक है। नंदी जी की मूर्ति कुछ इस प्रकार का होगा, आप देख सकते हैं। अब उसके बाद आप क्या करेंगे, जब आप नंदी जी को देखेंगे तो आपको क्या करना है, गंगा जल जो है, जो आपने पात्र में गंगा जल लिया था, वो गंगा जल आपको नंदी जी के ऊपर, ध्यान रखना, नंदी जी के ऊपर आपको थोड़ा सा यहाँ पर समर्पित करना है, ठीक है।
जब आप यहाँ पर नंदी जी के ऊपर ये गंगा जल को समर्पित करते हैं तो उसके बाद आप क्या करेंगे, जो आपने सात बेलपत्र और एक पात्र गंगा जल लिया था, जो आपने सात यहाँ पर बेलपत्र लिया था, आपको सात बेलपत्र यहाँ पर, आप यहाँ पर शिवलिंग के ऊपर सात बेलपत्र चिपकाते हैं तो आपको एक मंत्र का स्मरण करना है। क्या मंत्र है? श्री शिवाय नमोस्तुभे का आपको जाप करना है। कितनी बार जाप करना है? 108 बार आपको इस मंत्र का जाप करना है। 108 बार आप मंत्र का यहाँ पर स्मरण करेंगे, यानी कि जाप करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पर बेलपत्र को यहाँ पर चिपका देंगे, ठीक है। अब देखिए, जब आप यहाँ पर बेलपत्र को चिपकाते हैं, आपकी जो भी मनोकामना है बहुत दिनों से पूरी नहीं हो रही है या फिर पैसों की समस्या है, जो भी समस्या है, आप बेलपत्र को चिपकाते रहें और अपनी सारी समस्या यहाँ पर कहते रहें। उसके बाद जब आप बेलपत्र चिपका देंगे, जो भी आपकी समस्या है आपको कह देनी है। अब आपको क्या करना है, बगल में आपको बैठ जाना है, आपको हाथ जोड़ना है, आंख बंद करना है और भगवान भोलेनाथ से आपको विनती करना है। आपको कहना है, हे भोलेनाथ, हमारे घर में बहुत ज़्यादा कर्ज है, पैसों की समस्या है, आप कुछ ऐसा करें ताकि हमारे घर में जो पैसों की समस्या है, कर्ज की समस्या है, सारी समस्याएं दूर हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए, आपको मात्र इतना ही उपाय करना है। अगर आप ये उपाय करते हैं तो आप लोगों को चमत्कार जरूर मिलेगा। तो आपको ये उपाय करने में कोई भी गलती नहीं करना है। अगर आप कहीं पर भी उपाय समझ नहीं पाए हैं तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपको वहां पर रिप्लाई जरूर दूंगा। और आपको यह वीडियो कैसा लगा, आप वीडियो को लाइक करके बताएं और बगल में आपको बेल आइकन जो दिख रहा है, आप बेल आइकन को दबाइए, यानी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ऑल वाले नोटिफिकेशन पर प्रेस करें। जैसे ही मैं वीडियो को अपलोड करूँ सबसे पहले आप वीडियो को देखो, सबसे पहले आप उपाय को करो। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम, हर हर महादेव।